हेलो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं टॉप 10 स्कूल इन जोतपुर की इस लिस्ट में हमने टॉप 10 स्कूल कैसे चूस करी है इसमें हमने तीन में ग्राइक्टेरिया लिया है सबसे पहले कि स्कूल एक लीस्ट पांच साल पुरानी होनी चाहिए उसमें सारे क्लास होने चाहिए फर्स्ट टु ट्वेल्ट के और इजी ली रीचेबल होनी चाहिए यानि सिटी से 30 किलोमेटर की रेडियस के अंदर यह स्कूल होगी कि याँ अपने बच्चे का स्कूल चेंज करना चाहरे हैं या फिर पहली बार किसी स्कूलnity ले जा रहा है तो स्कूल करना बहुत ज़रूरी है एक अच्छा स्कूल आपने बच्चे के करियर के लिए उसके , एजट...... है ना सिर्फ एक स्कूल से बच्चे को एडुकेशन मिलती है, साथ ही साथ वहां का जो उसका सरकल, जो नेटवर्क बनता है, वो उसके साथ जिंदगी पर काम आता है एक स्कूल के जो morals या values होता है, क्योंकि एक बच्चे अपने जिंदगी का significant हिस्सा स्कूल में बिताता है, इसलिए वहां ही उसके morals और values बिल्ड होता है, तो ये भी बहुत important है कि स्कूल में morals या values पे काम किया जाता है कि नहीं, तो overall आपके इस छोटे सा decision का बच्चे के career पर, उसकी life पर एक बहुत long term impact होने वाला है, इसलिए school को choose बड़ी carefully करना चाहिए तो आज हम देखने वाले है top 10 schools in जोटपर, उनके pros and उनके cons, कौन सा school choose करें, वो आपने सहुलियत के हिसाब से after reading complete list कर सकते हैं, यदि आपके कुछ बचार है हमारे list के बारे में, तो वो भी बचार है, आईए बात करते है number 10 school से, इसी तरीके से हम number 1 तक बात करेंगे, number 10 school है, बियार बिल्ला, बियार बिल्ला school चौपासी housing board में situated है, इसके positive बाते हैं, क्या admission process easy है, यहां की fees relatively कम है, और क नुकसान है, छोटे बड़े, वो हैं कि city से थोड़ा दूर है, बहुत दूर नहीं लेकिन थोड़ा दूर है, और यहां के जो senior बच्चे हैं, वो काफी notorious है, 9th number पे आते हैं, 9th number पर school हा रही है, सर्दार चिल्वर्न स्कूल, यह को आप दून स्कूल भी कह सकते हैं, क्योंकि अभी recently in का 2017 में, दून स्कूल देहरादून के साथ collaboration हुआ है, स्कूल के positives क्या हैं, कि यह recently renovated है, यह city के अंदर situated है, सर्दारपुरा में, and it has huge ground, one of the largest and oldest school in the city, and जैसा कि मैंने पता हैं, इसका recently दून स्कूल के साथ collaboration हुआ है, तो वहां से इनको काफी technology, teacher, etc. मिलने वाले हैं, इसके cons क्या हैं, कि इसके recently fees काफी बढ़ गई है, और जो इसका collaboration हुआ है, उसके बाद इसका परड़ाम कैसा आता है, यह अभी तक देखना होगा, नमबर 8 पर आती है, विद्याश्रम इंटरनेशनल स्कूल, अगेन थोड़ा सा city से दूर situated है, और इसका infrastructure, etc. बहुत बहुत प्यारा बनावा है, नई स्कूल है, लगब 6-7 साल हुआ है, इसको डेवलप होए है, इसके cons यह हैं, कि बहुत बड़ी इसकी history नहीं है, जो इसका record को प्रूव करती है, प्लस इसके alumni इसने बाहर के world में कैसे perform किया, इसका भी बहुत बड़ा database नहीं है, और जैसा कि इन बताया, city से थोड़ा दूर है, तो आपके बच्चे को हर दिन लगबग 25-30 मिनट आने में और जाने में खर्च करने पड़ेंगा, नबर 7 पर आता है क केवी केंजरे विध्याले, केवी इंडिया के बहुत सारे cities में है और obviously बहुत ही अच्छा branded school है, यहां पर separate guide और scout की units है, यहां के fees reasonable है, जोदपुर में केवी का infrastructure बहुत अच्छा है, इसकी location भी central है और यह Air Force area में near polar ground situated है, इसका एक और फायदा है कि यदि आपका job transferable है, त सानी सा admission मिल जाता है, even in mid of the year admission मिल जाता है, कौन यही है कि यहां पर केवल 10% seats, civilian या non-government employees के लिए registered है, तो यहां पर admission पाना थोड़ा सा difficult है, यही हमारे list में number 6 पर है, number 7 पर है, number 6 पर है, number 6 पर है central academy, जोदपुर की one of the famous school is central academy, इसका सबसे बड़ा फायदा ही है कि across है, admission चुकि इतनी सारी branches है, तो admission बड़े आराम से यहां पर हो जाता है, लेकिन इसके जो नुकसान है कि quantity over quality, यहां पर लगबग चुकि सभी का असानी से admission हो जाता है, तो एक premium crowd यहां पर नहीं आता, results are moderate, बुरे results नहीं, लेकिन average results है, exceptional भी नहीं का जा सकता, और कुछ-कु recently developed campuses काफी अच्छ है, तो आपको यह choose करना होगा कि कौन से campus में आप admission ले रहे हैं, उस हिसाब से आप Central Academy को choose कर सकते हैं, प्लस Central Academy की branches भी, राजिस्थान और इंडिया में काफी और जगे है, तो अगर आप transferable job में है, तो आपको दूसरी जगे admission relatively आसानी सो जाएगा, नंबर शासी सरकल के पास situated है, एकदम centrally, इसके cons यह हैं कि यह only boys school है, और अगेन यहाँ पर senior classes में थोड़ा सा चुकी यह से boys school है, तो notorious kids यहाँ पर होते हैं, और कही न कहीं आप यह कहा जाता है कि अगर आप COVID environment में पढ़े हैं, तो you will be much more comfortable further, तो यह चीज आप decision उस आप से ले सकते नमबर फोर्थ पर आती है सेंट पेटरिक्स विद्याबवन, जोदपुर की one of the oldest school है, very disciplined है, results इसके phenomenal रहे हैं, इसने कई सालों तक लगाता है, जोदपुर के board toppers दिया है, अगेन centrally located है, कौन जाहे कि सिर्फ girls school है, and it is really difficult to get admission, बहुत लंबी line लगते हैं आपर, even form लेने के नमबर फ्री पर आता है sentence public school, sentence के भी results phenomenal रहे हैं, बहुत सालों तक इसने quality results दिया है, साथ ही साथ बच्चों की personality development पर यहाँ पर काफी काम किया जाता है, यहां कि बच्चों की English fluency, बाकि सभी school से बहतर होती है, कौन जी है कि इनके पास बड़ा playing ground नहीं है, और plus last कुछ समय स यहां के reputation थोड़ी सी downgrade हुए, still it is a really good school to get into, number two पर हमारे list में आ रहा है, राजमेता कृषने कुमारी, RKK girls public school, यह royal family के द्वारा established की गई school है, one of the oldest school है, बहुत अच्छे, इसने भी results दियें throughout, इनका annual function, पूरे जोदपुर में famous है, और very well executed, extra curricular, co-curricular, सभी activities पर यहां पर ब girls school है, high piece है, और कहीं न कहीं यहां पर बच्चों में money centric भावना आ जाती, यानि आपस में चीजों को लेकर competition रहता है, कितने के चूलते पहने, कितनी महंगी घड़ी है, त्याती, last और rank on पर जो undoubted winner है, that is Delhi public school, Delhi public school लगभग 12 से 15 साल पहले शुरू ही थी, बहुत बड़ा campus है, इसका one of the best infrastructure है, हर class में 6-8 sections है, तो बहुत कई हजार बच्चे हां पर पढ़ते हैं, और recent years में सबसे best results, schools ही आए हैं, उसका एक reason यह भी हो सकता है, बच्चे भी बहुत जादा है, कौन से है, कि यह city से दूर है, जालामन की तरफ पढ़ता है, लगबग, again, आप अगर central city में भी रहता है, तो हर दिन आपको 20-25 मिनट one way travel करने में जाना पड़ेगा, और यहां भी कही न कही बच्चों में competitive भावना, गलत reasons के साथ कारण भी आ जाती है, जैसे आपके parents कितने rich हैं and so on, लेकिन यदि आपको admission मिलता है, तो DPS is again a very good school to get into, कुछ other notable names है, महेश पब्लि अगर आपके कुछ suggestion है regarding the good schools या आपको लगता है आपके top 10 schools कौन से होने चाहिए, तो नीचे comments में दीजे, यदि आप क्या school list list में नहीं है और आपको लगता है कि वो school list list में आना चाहिए, तो नीचे comments करिए, हमारे channel को subscribe करें, आगे भी हम ऐसे आच्छे videos डालते रहेंगे, झाहिए. Thank you.